Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं क्ले आर्ट कर रही हूँ और भी डिफरेंट टाइप्स के क्लिप रेडी कर रही हूँ। तो फिर स्टार्ट करते हैं। फ़र्स्ट क्लिप के लिए मैंने क्ले में ब्लैक कलर मिक्स कर लिया था। मैं एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ और क्ले होममेड यूज़ कर रही हूँ। ब्लैक क्ले को मैंने रोल कर लिया है और साथ साथ मैं रेड क्ले ले रही हूँ, उसको भी मैं रोल कर रही हूँ। दोनों को रोल करने के बाद रेड क्ले से मैं फ्लावर्स कट कर रही हूँ कटर की हेल्प से। इसी तरह मैं और भी फ्लावर रेडी कर लूँगी। फ्लावर्स रेडी करने के बाद मैं ब्लैक क्ले में इसको पेस्ट कर रही हूँ। सबसे पहले मैं इसको ऊपर सेट कर लूँगी थोड़े थोड़े गैप्स के साथ। नेक्स्ट मैं इसको आराम आराम से फिंगर की ही हेल्प से प्रेस कर रही हूँ और थोड़ा थोड़ा इसकी शेप को फैला दिया है मैंने और अच्छी तरीके से सेट कर दिया है। इस तरह फ्लावर आपको अच्छी तरीके से नज़र भी आएंगे और क्ले में एडजस्ट भी हो जाएंगे, बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएंगे। ऊपर की फिनिशिंग देने के लिए आप पानी भी साथ साथ यूज़ कर सकते हैं, उससे सारी लाइंस क्लियर हो जाती हैं, बहुत स्मूथ लुक आता है। लास्ट में किसी भी शेप से आप इसको कट कर सकते हैं, जिस तरह का और साइज़ का आपको क्लिप चाहिए। मैंने इसको रेक्टेंगुलर शेप दी है। इस तरह फर्स्ट क्लिप का लुक रेडी है। मैं इसको टू डेज़ अच्छी तरह ड्राई करूँगी और हार्ड कर लूँगी। आप लोग इसको डिफरेंट कलर्स से बना सकते हैं और इसका साइज़ भी चेंज कर सकते हैं। तो अब सेकंड क्लिप की तरफ चलते हैं, जिसमें मैं सबसे पहले शेप दे रही हूँ, क्लिप लुक दे रही हूँ उसको। डिफरेंट techniques के और भी क्लिप्स रेडी करने के लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दूँगी, आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। क्लिप की शेप आप लोग अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हैं। क्लिप को शेप देने के बाद मैं इस क्लिप पे पेंट कर रही हूँ और ल्यूपर्ड डिज़ाइन बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने डार्क ब्राउन कलर लिया है और मार्क्स लगा रही हूँ। इसमें भी मैं एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ। मार्क्स मैंने सेम साइज़ के नहीं रखे हैं, ब्राउन स्पॉट्स लगाने के बाद नेक्स्ट मैं ब्लैक आउटलाइन कर लूँगी। इसको भी रेडी करने के बाद मैं टू डेज अच्छी तरीके से ड्राई करूँगी। उसके बाद इसमें क्लिप अटैच करूँगी और साथ साथ क्लिप की प्रोटेक्शन के लिए ट्रांसपेरेंट स्प्रे भी करूँगी, जिससे क्लिप में बहुत ज़्यादा शाइन आ जाती है और वो प्रोटेक्ट भी रहते हैं। सेकंड क्लिप का लुक रेडी है। लास्ट में थर्ड क्लिप की तरफ चलते हैं, जिसमें मैं ब्लू क्ले यूज़ कर रही हूँ और साथ साथ गोल्ड फॉयल लीफ यूज़ कर रही हूँ, जो ईज़िली क्राफ्ट शॉप में अवेलेबल हैं। आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। गोल्ड लीफ फॉयल को मैंने क्ले पे पेस्ट कर दिया है। आप देख सकते हैं क्ले मैंने इस वक्त रोल नहीं किया है। अच्छी तरह मैंने इसको कवर कर लिया है क्ले की सरफेस पे। बहुत आसानी से ये पेस्ट हो जाएगी। अब मैं इसको रोल करूँगी। जैसे जैसे मैं इसे रोल करती रहूँगी फॉयल लीव में क्रैक्स आते जाएंगे और ये पीसेस में टूटता जाएगा। जितना आप इसको रोल करेंगे उतना ही इसमें क्रैक्स आते जाएंगे और इसका कुछ लुक इस तरह आ जाएगा। नेक्स्ट आप इसको पे कोई भी शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ क्लिप की शेप में इसको कट कर लिया है और उसके बाद इसको स्मूथ करने के लिए फिनिशिंग दे लूँगी। फिनिशिंग देने के लिए आप पानी का साथ साथ यूज़ कर सकते हैं, उससे कॉर्नर बहुत ही स्मूथ हो जाते हैं।
क्लिप का लुक रेडी है। इसी तरीके से अगर आप लोग चाह रहे हैं कि गैप कम आए और क्रैक्स इसमें कम पड़ें और फॉइल लीफ आपस में बराबर बराबर हो, इसके लिए मैंने पहले क्ले को रोल कर लिया है। क्लिप में मैंने पहले रोल नहीं किया था, अब मैं इसको रोल करूँगी तो इसमें क्रैक्स कम आएंगे क्योंकि ऑलरेडी रोल होगा, इसलिए इसमें गोल्डन पार्ट आपको ज़्यादा शो होगा। रोल करने के बाद आप इसको किसी भी शेप में कट कर सकते हैं और क्लिप रेडी कर सकते हैं। थर्ड क्लिप के फाइनल लुक कुछ इस तरह है। आफ्टर टू डेज़ जब ये बहुत अच्छी तरीके से हार्ड हो जाएंगे तो मैं इसमें ट्रांसपेरेंट स्प्रे करूँगी। और स्प्रे को ड्राई करने के बाद मैं सुपर ग्लू से या फिर ग्लू गन से इसमें क्लिप अटैच कर दूँगी, अच्छी तरीके से पेस्ट कर लूँगी। क्लिप्स रेडी हैं और तीनों क्लिप्स का फाइनल लुक कुछ इस तरह है। क्लिप्स पहन के बहुत ही क्यूट लुक देते हैं। आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching the video. Please subscribe to my channel and hit the bell icon.